हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका AffairsCloud learn to lead में। Good morning to all the students. तो आज हम डिस्कस करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs 25 march 2022 के। आप दो बेस्ट इमेजेस यहाँ पे देख रहे हो, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जो है वो जरूर देखना है। लेकिन उससे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें करियर्स क्लाउड को, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। लॉगिन कर ले अपनी ईमेल आईडी के थ्रू और क्रैक Current Affairs के ऊपर क्लिक करके एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन आप बाय कर सकते हैं। दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। लेकिन इसमें हम आपको क्या प्रोवाइड करेंगे, हम आपको Daily Current Affairs प्रोवाइड करेंगे। Daily में तीन सेक्शंस होंगे, detail, question and answer format और क्विज सेक्शन। लेकिन ये तीनों चीज़ें जो हैं वो आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर ही असेस कर सकते हो और क्विज जो है वो Daily आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। वीकली सेक्शन होगा, उसमें भी तीन सेक्शंस होंगे, detail, question and answer format और क्विज। और क्विज वीकली बेसिस पे आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट करोगे। मंथली सेक्शन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि चार तरह की पीडीएफ्स आपको मिल रही हैं, डिटेल Current Affairs की, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट की, बेस्ट हंड्रेड Current Affairs वो भी क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में, और चौथी पीडीएफ होगी पॉकेट पीडीएफ जिसमें दो लाइन में तीन लाइन में आपको Current Affairs मिल जाएगा ताकि जल्दी जल्दी में आप इसको रिवाइज कर सको। लेकिन आपकी परफॉर्मेंस को और अच्छा करने के लिए हम आपको 20 अलग-अलग तरह की टॉपिक वाइज पीडीएफ दे रहे हैं ताकि एक टॉपिक दो टॉपिक को अगर आप रिवाइज करना चाहते हैं तो आप टॉपिक वाइज पीडीएफ से कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट हैं तो हम आपको तीन सेक्शंस देंगे जो कि सिर्फ बैंकिंग एंड इकोनॉमी से रिलेटेड होंगे। एक में डिटेल होगी, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट होगा और क्विज होगा। क्विज आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर ही अटेम्प्ट कर सकते हो, लेकिन वो मंथली बेसिस पे अटेम्प्ट कर सकते हो। इसी तरह से आपको एक एग्जाम पीडीएफ मिलेगी जिसमें जितना भी Current Affairs जा चुका है 2021 का, उसको रिवाइज करने के लिए आप इसका यूज कर सकते हो। आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे मिलेगा और इसमें आपको एक्सपेक्टेड क्वेश्चन एंड आंसर भी बताए जाएंगे जो बजट और इकोनॉमिक सर्वे से एग्जामिनर बना सकता है। और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का Current Affairs प्रोवाइड करेंगे ताकि आपकी स्टेट परफॉर्मेंस इंप्रूव हो सके। तो इसी तरह से ये सारे Current Affairs आपको मिलेंगे, लेकिन इकट्ठे मिलेंगे। ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी हमारी एप्लीकेशन के ऊपर, तो डाउनलोड कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। लॉगिन कर ले ईमेल आईडी के थ्रू और क्रैक Current Affairs के ऊपर क्लिक करके आप एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं। दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। लेकिन दोस्तों एक बात याद रखनी है कि अगर आप नए स्टूडेंट हैं, अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करें तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप दो साल का बाय करें, क्योंकि 2022 में 2022 का लोगे तो वो बहुत कॉस्टली होगा। अभी बाय कर लोगे तो बहुत ज़्यादा फायदे में रहोगे। और इसमें आपको दोनों सब्सक्रिप्शन में 10% Extra Discount मिल रहा है अगर आप इस कोड का यूज़ करेंगे ASH10 का। और इस ईमेल आईडी और इस नंबर पर हमें संपर्क कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि कोई भी किसी भी तरह का आपको डाउट है।
तो स्टार्ट करते हैं 25 march 2022 का करंट अफेयर। लेकिन उससे पहले सारे बच्चों से रिक्वेस्ट है कि यार वो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन करें ताकि हर तरह की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इसमें पहला क्वेश्चन है, Which state has introduced the concept of dynamic map for villages to track land ownership? मतलब जो लैंड है, वो ज़मीन है, वो किसके नाम पे है, उसको पूरा का पूरा ट्रैक करने के लिए पूरे गांव के मैप जो है वो बनाए जाएंगे, उसको पूरी तरह से जो है वो रजिस्टर किया जाएगा ऑनलाइन मोड से। और ये स्टेट गवर्नमेंट कौन सी हमारे पास बिहार है। तो बिहार एक लैंड रिफॉर्म इनिशिएटिव कर रही है कि जितने भी गांव हैं बिहार के अंदर उनकी मैपिंग होगी ताकि ये पता लग सके कि ये ऑनरशिप जो है उस लैंड की किसके पास है। तो कल को अगर ऑनरशिप को ट्रांसफ़र किया जाता है तो इसका मतलब उस रिकॉर्ड को दोबारा से चेंज करना होगा, मतलब उसकी फिजिकल तौर पे जो मैपिंग होगी उसमें भी चेंज आएगा और रजिस्टर में ऑनलाइन बेसिस पे भी जो है वो चेंज किया जाएगा। तो ये मूव जो उन्होंने लिया है ये बेसिकली जो भी लीगल डिस्प्यूट हैं, लाइक लैंड के रिलेटेड डिस्प्यूट है, वो कहता है कि मेरी लैंड है, वो कहता है कि मेरे नाम पे है, तो ये खत्म हो जाएंगे क्योंकि इसकी मैपिंग होगी प्रॉपर और पता लग जाएगा कि एक्चुअल में ये किसकी ऑनरशिप है इसके ऊपर। और जितनी बार भी आगे भी ट्रांसफर होगी दोबारा दोबारा जो है वो इस मैपिंग के अंदर भी चेंज किया जाएगा। और ये इनिशिएटिव लिया गया है बिहार के अंदर एक लैंड म्यूटेशन अमेंडमेंट बिल जो है, मतलब म्यूटेशन का मतलब परिवर्तन बेसिकली जब ये किया जाता है लैंड का, तो उस बिल के तहत जो है वो इसको किया गया और ये मैंडेटरी कर दिया कि जो परिवर्तन होगा मैप्स के अंदर भी अपडेट करना जो है वो ज़रूरी है। और बिहार गवर्नमेंट का ये कहना है कि सैंतीस हज़ार थर्टी सेवन थाउजेंड केसेस जो हैं वो लैंड डिस्प्यूट के पेंडिंग पड़े हुए हैं फरवरी 2021 के बाद के। तो ये बहुत बड़ी बात है कि इतने केसेस को यहाँ पे निपटारा किया जा सकता है। और यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट है बिहार, और बिहार के जो गवर्नर हैं वो हैं फग्गू चौहान और यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो हैं नीतीश कुमार। और आपने याद रखना है यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट एक नेशनल पार्क आपको मिल जाएगा और वो कौन सा है, वाल्मीकि नेशनल पार्क। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। अगला है वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन में, लेकिन वीडियो को लाइक करना है, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर लें ताकि हर तरह की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और पहला क्वेश्चन है वेरी इंपॉर्टेंट में, कौन सा ऐसा पेमेंट बैंक है जिसने आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस के साथ टाई अप किया है ताकि जो स्मार्टफोन है आपके उसका भी इंश्योरेंस हो सके। तो बहुत महंगे महंगे स्मार्टफोन आ चुके हैं, तो इंश्योरेंस उसका भी करवाना होगा, अगर ख़राब हो जाता है तो बहुत बड़ा नुकसान आपका हो सकता है। तो आईसीआईसीआई लोम्बार्ड और ये पेमेंट बैंक, और इस पेमेंट बैंक का नाम है एयरटेल पेमेंट बैंक, मिलके एक इंश्योरेंस सेक्टर के अंदर एक ऐसा इंश्योरेंस लेके आएंगे जो स्पेशली स्मार्टफोन के लिए होगा। तो एयरटेल पेमेंट बैंक ने ये टाई अप किया है आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के साथ, और ये आप कह सकते हो मोबाइल इंश्योरेंस इंडस्ट्री को भी इंडिया के अंदर बूस्ट करेगा। और इस एग्रीमेंट के तहत मोबाइल इंश्योरेंस अमाउंट जो है वो जितने का आपने मोबाइल खरीदा है उतनी अमाउंट आपको मिल जाएगी अगर आपका फ़ोन जो है वो डैमेज हो जाता है। लेकिन ये सिर्फ दस हज़ार से लेके एक लाख रुपए तक के मोबाइल को ही कवर करेगा, इससे ज़्यादा वाले मोबाइल को नहीं कवर करेगा। तो आप इसको कैसे खरीद सकते हैं, आप एयरटेल पेमेंट बैंक की एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन के ऊपर जाएं, वहाँ से ट्वेल्व हंड्रेड प्रीमियम भरें और उसके बाद जो है वो आपको ये इंश्योरेंस जो है वो मिल जाएगा और 10 दिन के अंदर अंदर आप इस इंश्योरेंस को परचेज कर सकते हो। और आप दो क्लेम जो है वो ले सकते हैं एक पॉलिसी के अंदर और इसमें फ्री पिकअप, डिलीवरी, ये सारी ऑप्शंस जो दी गई हैं, तो एक यूनिक सा आप कह सकते हो इंश्योरेंस प्रोडक्ट आपके लिए जो है वो तैयार किया गया है दो कंपनीज के साथ मिलके, एयरटेल पेमेंट बैंक है और एक हमारे पास कौन सा है, आईसीआईसीआई लोम्बार्ड है। और एयरटेल पेमेंट बैंक के बारे में याद रखने, इसके मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ कौन है, अनुब्रता विश्वास। अनुब्रता विश्वास नाम को याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट पेमेंट्स बैंक है और हेडक्वार्टर कहाँ पे है इसका, न्यू दिल्ली। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। पुष्कर सिंह धामी जी ने शपथ ले ली है as a chief minister of Uttarakhand. वो कौन से नंबर के चीफ मिनिस्टर बने हैं? देखो, अगर आप अलग-अलग चीज़ों को वेरीफाई करोगे तो उसमें कई जगह पे टेंथ चीफ मिनिस्टर भी लिखा होगा, टेंथ चीफ मिनिस्टर लिखा होगा, लेकिन आपने याद रखना है अलग-अलग न्यूज़पेपर के सोर्सेज को इकट्ठा करके वेरीफाई किया गया है कि वो ट्वेल्थ नंबर के चीफ मिनिस्टर बने हैं कौन सी स्टेट के, उत्तराखंड के। और एक्स सर्विसमैन के बेटे हैं, बीजेपी के लीडर हैं और साथ ही साथ ये दूसरी बार जो है वो लगातार चीफ मिनिस्टर बनाए गए हैं। देहरादून के अंदर शपथ सेरेमनी हुई और शपथ कौन दिलाता है, उस स्टेट के गवर्नर, और उत्तराखंड के गवर्नर कौन है, लेफ्टिनेंट जनरल जो रिटायर हो चुके हैं गुरमीत सिंह जी। याद रखना है, गुरमीत सिंह जी ने इनको शपथ दिलाई और इनके साथ आठ और मिनिस्टर्स ने भी जो है वो शपथ ली है। और आपको पता होना चाहिए कि किसी भी स्टेट गवर्नमेंट में पंद्रह परसेंट से ज़्यादा लोग जो हैं वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का स्टेट में पार्ट नहीं हो सकते। मतलब जितनी टोटल असेंबली की स्ट्रेंथ है, जैसे सेवेंटी है तो सेवेंटी का फिफ्टीन परसेंट से ज़्यादा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर नहीं हो सकते, लेकिन मिनिमम टू मिनिमम बारह होने ज़रूरी हैं। तो अगर किसी स्टेट असेंबली की स्ट्रेंथ जो है वो नहीं बन रही है पंद्रह परसेंट ज़्यादा, मतलब बारह से कम कम बन रही है, तो मिनिमम टू मिनिमम बारह तो उसको रखने ही पड़ेंगे। लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है कि पुष्कर सिंह धामी जी को बना तो दिया, लेकिन पुष्कर सिंह धामी जी वहाँ की विधानसभा के मेंबर नहीं बन पाए हैं, वो इलेक्शन हार गए हैं। तो कॉन्स्टिट्यूशन में एक प्रावधान है अंडर आर्टिकल 164, एक सौ चौंसठ नंबर आर्टिकल में ये बताया हुआ है कि अगर कोई बंदा को आप चीफ मिनिस्टर चुन लेते हो लेकिन वो विधानसभा या विधान काउं-, विधान परिषद का मेंबर नहीं है तो उसको छः महीने के अंदर अंदर किसी एक हाउस का मेंबर बनना पड़ेगा, नहीं तो उसको अपनी मिनिस्ट्री की पोस्ट को छोड़ना पड़ेगा। तो अब उत्तराखंड में काउंसिल तो है नहीं, तो असेंबली ही है, तो इसका मतलब वो असेंबली के मेंबर बनेंगे छः महीने के अंदर अंदर, अगर नहीं बन पाए तो इसका मतलब उनको अपनी कुर्सी को छोड़ना होगा। ये प्रावधान आपने याद रखना है। और उत्तराखंड के गवर्नर बात कर चुके हैं, चीफ मिनिस्टर बात कर चुके हैं, यहाँ पे कितनी लेजिस्लेटिव असेंबली की सीट्स हैं, सत्तर हैं। लेकिन यहाँ पे आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स मिल जाएंगे। आप पुष्कर सिंह धामी जी का फोटो यहाँ पे देख सकते हो। और यहाँ पे आपको मिल जाएगा कॉर्बेट नेशनल पार्क, यहीं पे आपको मिल जाएगा गंगोत्री नेशनल पार्क, यहीं पे valley of flowers national park मिल जाएगा, राजाजी नेशनल पार्क मिल जाएगा, नंदा देवी मिल जाएगा दोस्तों। Nanda Devi one of the biosphere reserve है, अठारह बायोस्फीयर रिजर्व में से एक बायोस्फीयर रिजर्व नंदा देवी है। गोविंद नेशनल पार्क भी आपको मिल जाएगा। और जिम कॉर्बेट याद रखना है, ये ओल्डेस्ट नेशनल पार्क है इंडिया का।
अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, कौन सा बैंक ऐसा है जिसने चेन्नई सुपर किंग्स, जो कि आईपीएल की मोस्ट फेवरेट टीम है, उसके साथ मिलके को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? तो चेन्नई सुपर किंग्स के साथ मिलके को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड लॉन्च करने वाली जो बैंक है वो है आईसीआईसीआई बैंक। तो आपने याद रखना, आईसीआईसीआई बैंक ने चेन्नई सुपर किंग्स के साथ टाई अप किया और इस को ब्रांडेड जो क्रेडिट कार्ड है इसका नाम क्या रखा है? इसका नाम रखा है Chennai super Kings ICICI bank credit card. और इसमें अलग-अलग तरह के बेनिफिट्स जो हैं वो दिए जाएंगे। साथ में जो क्रिकेट फैंस हैं, खास करके जो चेन्नई सुपर किंग्स के फ़ैन हैं, उनको अलग-अलग तरह के आइकॉनिक टीम इवेंट्स में शामिल होने का जो है वो मौका मिलेगा। और भी कई तरह के प्रिविलेजेस और भी कई तरह के बेनिफिट्स जो हैं वो क्रिकेट फैंस को मिलेंगे इस टीम से लेके, जैसे उनकी फ्रेंचाइज है, जैसे उनके जो कपड़े हैं या कुछ और हैं वो खरीदने का मौका मिल सकता है। और साथ में बैंकिंग फैसिलिटीज़ तो आईसीआईसीआई की मिलेंगे ही। सिर्फ आपने क्या करना है, Chennai super Kings ICICI bank credit card को पाने के लिए एक मैसेज करना है किंग नाम से 5676766 पे। और ये जो क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया गया है ये एक एक्सक्लूसिव को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड है जो कि आईसीआईसीआई बैंक की तरफ से दिया जाएगा। और ये एक एडिशन है क्योंकि ये अलग-अलग तरह के क्रेडिट कार्ड जो है वो लॉन्च करते रहते हैं अलग-अलग यूनिक कंपनीज के साथ मिलके, लेकिन इस बार ये लाइक क्रिकेट टीम के साथ मिलके हुआ है चेन्नई सुपर किंग्स के साथ। ऐसा एक बार ये पहले भी कर चुके हैं 2018 में इन्होंने मैनचेस्टर यूनाइटेड, मतलब आप कह सकते हो एक प्रोफेशनल फुटबॉल क्लब है इंग्लैंड का, उनके साथ मिलके भी इसी तरह का एक क्रेडिट कार्ड जो है वो लॉन्च किया था। तो इसमें क्रिकेट फैंस को अलग-अलग तरह के बेनिफिट्स जो हैं वो दिए जाएंगे। लेकिन आईसीआईसीआई बैंक के बारे में याद रखना है, आईसीआईसीआई बैंक के एमडी और सीईओ जो है वो संदीप बख्शी हैं और इसकी स्थापना 1994 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और टैगलाइन है हम है ना ख्याल आपका, हम है ना ख्याल आपका। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। आरबीआई ने अप्रूवल दे दिया है कि किसको अप्रूवल दे दिया गया है कि आईसीआईसीआई बैंक का आप 9.99% स्टेक खरीद सकते हैं। इसका मतलब है कि 10% से यार कम कम ही स्टेक आप जो है वो खरीद सकते हो, 10% से ज़्यादा स्टेक नहीं खरीद सकते। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने परमिशन दिया है एसबीआई ग्रुप को, मतलब आप कह सकते हो SBI, State Bank of India, mutual fund limited को और, और भी जो एसबीआई ग्रुप की कंपनीज हैं वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम 10% से कम कम हिस्सा जो है वो अक्वायर कर सकती हैं। आईसीआईसीआई बैंक का ये अप्रूवल दे दिया गया है। लेकिन ये अप्रूवल की वैलिडिटी सिर्फ कितने साल के लिए है? एक साल के लिए ही ये अप्रूवल की वैलिडिटी है, क्योंकि इससे पहले दिसंबर 2021 में एसबीआई म्यूचुअल फंड की अगर हम हिस्से की बात करें तो 7.52% हिस्सा एसबीआई म्यूचुअल फंड के पास है आईसीआईसीआई का। लेकिन अब वो बढ़ा के जो है वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम कितना कर सकते हैं? 9.99%। ऐसा नहीं कि और खरीद रहे हैं, इतना इतना मैक्सिमम टू मैक्सिमम कर सकते हैं। तो इसकी वैलिडिटी एक साल तक की है, 22 march 2023 तक की वैलिडिटी है कि इतने में वो अपना हिस्सा बढ़ा सकते हैं। और ये अप्रूवल जो है वो आरबीआई की जो गाइडलाइंस हैं बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के थ्रू उसके अंदर जो है वो उसके तहत दी गई हैं।
और जो S B I mutual fund limited है वो S B I group share holding जो है वो अपना 10% से कम कम रखेगी, क्योंकि आरबीआई की गाइडलाइंस है। 2021 में आरबीआई ने कहा था अपने इंटरनल वर्किंग ग्रुप की मदद से कि जो ऑनरशिप है वो कोई आप लाइक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी ले सकता है, वो कोई पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज भी ले सकता है या अंडरटेकिंग्स भी ले सकते हैं पब्लिक सेक्टर बैंक्स के अंदर, तो वो लिया जा सकता है। तो 15% जो है वो उन्होंने अलाउ किया था। लेकिन अब ये भी कह दिया कि 5% से कम कम तो आरबीआई के अप्रूवल लेने की जरूरत नहीं, लेकिन अगर 5% से बढ़ता है स्टेक तो आरबीआई की अप्रूवल लेनी जो है वो ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें आपने याद रखनी है। और यहाँ पे बात करें हम एसबीआई ग्रुप की। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। रमेश चंद्र लाहोती जी, उनका देहांत हो गया है, ये किस पोजीशन पे तैनात थे, मतलब क्या रह चुके हैं देश के अंदर? तो बहुत ही ऑप्शंस आप देख रहे हो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सी, लेकिन ये रह चुके हैं दोस्तों चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। तो आंसर क्या होगा, ये होगा। तो सबसे पहले याद रखना है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे रमेश चंद्र लाहोती, इनका नाम था, और इक्यासी साल मतलब 81 ईयर्स ओल्ड थे, इनका देहांत हो गया न्यू दिल्ली में। लेकिन ये कहाँ से बिलोंग करते थे, मध्य प्रदेश, क्योंकि इनका जन्म मध्य प्रदेश में हुआ था। और सबसे पहले इनको अपॉइंट किया गया था एडिशनल जज कहाँ पे, मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के अंदर। इसके बाद इनको परमानेंट जज बना दिया गया, ये 1988 की बात है। फिर एक साल बाद ही 1989 में इनको परमानेंट जज बना दिया गया मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में। फिर इनको आप कह सकते हो कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बना दिया, लेकिन याद रखने वाली बात है कि ये thirty fifth chief justice of India थे देश के, और 2004 में इनको चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बनाया गया था और 2005 में ये रिटायर हो गए थे। इवन इनको जो बीस हज़ार करोड़ रुपए का, बीस हज़ार करोड़ का high profile tax dispute case था वोडाफोन टेलीकॉम का, उसके चेयरपर्सन या उसके आर्बिट्रेटर भी कौन बनाए गए थे, उनका विचोला भी किसको बनाया गया था, वो बनाया गया था इस चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को, रमेश चंद्र लाहोती को। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पिक्चर रमेश चंद्र लाहोती की, जिनका रिसेंटली देहांत हो गया, थर्टी फिफ्थ नंबर के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया देश के रह चुके हैं। और इन्होंने दो बुक्स लिखी हैं दोस्तों, बहुत ही फेमस है। एक बुक का नाम है प्रियम्बल, प्रियम्बल प्रियम्बल का आगे पूरा नाम है the spirit and the backbone of the constitution of India. एक इन्होंने लिखा है canons, canons of judicial ethics. तो ये दो बुक्स जो है वो इनके द्वारा लिखी गई हैं। तो नाम याद रखना है रमेश चंद्र लाहोती जी। कौन सी स्टेट है जिसने माया नाम से एक चैटबॉट लॉन्च किया? ये व्हाट्सएप चैटबॉट है, twenty four into seven chatbot है, और इसका मतलब है ये चैटबॉट का जो फंक्शन है वो बेसिकली टूरिज्म डिपार्टमेंट से रिलेटेड है। इसको टूरिज्म मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया उस स्टेट की, और वो स्टेट है केरला। तो आंसर क्या होगा इसका, बी होगा। तो माया twenty four into seven working WhatsApp chatbot है जो एक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगा, एक आप कह सकते हो अपडेट प्रोवाइड करेगा टूरिज्म इकोसिस्टम के ऊपर, और वो सिर्फ केरला के बारे में इंफॉर्मेशन देगी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे केरला के टूरिज्म मिनिस्टर जो है वो इसको लॉन्च करते हुए।
और ये फर्स्ट ऐसी सर्विस है जो कंट्री के अंदर किसी स्टेट के द्वारा दी जा रही है। और ये जो व्हाट्सएप चैटबॉट है, ये हर तरह की इंफॉर्मेशन, चाहे वो कोई जगह है, चाहे वो कोई लोगों के एक्सपीरियंस हैं, चाहे आप कहाँ पे रुक रहे हो, कहाँ पे आपने ट्रैवल करना है, पूरी डिटेल जो है वो आपको अपडेटेड तौर पे जो है वो मिल जाएगी हर जगह की, जहाँ पे भी आप ट्रैवल करना चाहते हो और जहाँ पे भी आप स्टेट में रहना चाहते हो। सिर्फ करना क्या है, एक हाई का मैसेज भेजना है इस व्हाट्सएप नंबर पे जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, या फिर एक क्यूआर कोड जो है वो स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से प्रोवाइड किया गया, उसको स्कैन करके भी आप जो है वो आप इस व्हाट्सएप नंबर पे बात कर सकते हो। और ये एक तरह का वर्चुअल ट्रैवल असिस्टेंट बन जाएगा आपका, वो कोई भी टूरिस्ट के लिए या कोई भी इंफॉर्मेशन जानने के लिए, ट्रैवल एक्सपीरियंस आपका जो है बेहतर करने के लिए। तो इसमें हर तरह की इंफॉर्मेशन जो है वो दी जाएगी, चाहे वो केरला के इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स क्यों ना हो, कौन-कौन सी जगह जो है वो देखने लायक है, हिस्टोरिकल प्लेसेस कौन-कौन से हैं केरला के अंदर, आर्ट्स एंड कल्चर से जुड़ा हुआ है केरला तो वो कौन-कौन सी जगह हैं जो इससे रिलेटेड हैं, लोकल फूड यहाँ का कौन सा है जो आप इंजॉय कर सकते हो, visa information, Covid nineteen protocol and जो भी चीज़ें आती जाएंगी वो भी इसके अंदर ऐड होती जाएंगी। तो आपने याद रखना है ये स्टेट है केरला और केरला के चीफ मिनिस्टर हैं पिनराई विजयन, पिनराई विजयन। और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं आरिफ मोहम्मद खान, आरिफ मोहम्मद खान। और यहाँ पे आपको मिलेंगे important important national park, Silent Valley national park मिल जाएगा, पेरियार नेशनल पार्क मिल जाएगा, यहाँ पे पंबदम नेशनल पार्क मिल जाएगा, पंबदम शोला नेशनल पार्क, यहीं पे आपको इरेविकुलम नेशनल पार्क मिल जाएगा, यहीं पे आपको अनाईमुडी नेशनल पार्क मिल जाएगा। तो सारे के सारे बहुत इंपॉर्टेंट है केरला के अंदर। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे 2022 का थीम क्या है दोस्तों? बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। पहले आपने याद रखना है कि वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे जो है वो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से हर साल 24 march को मनाया जाता है ताकि लोगों में अवेयरनेस क्रिएट की जा सके कि ट्यूबरक्लोसिस जो है वो बेसिकली कैसे फैलता है या किस तरह से बढ़ता है, या फिर हेल्थ वाइज, सोशल वाइज या इकोनॉमिक वाइज क्या ट्यूबरक्लोसिस के रिजल्ट आपको मिल सकते हैं और ट्यूबरक्लोसिस को किस तरह से ठीक किया जाना चाहिए, लोगों को अवेयर जो है वो यहाँ से किया जा सकता है। और 2022 का जो थीम है वो है invest to end tuberculosis and save lives. तो आंसर क्या होगा इसका? बी होगा। तो थीम से पता लग रहा है कि ये हाईलाइट कर रहा है कि इन्वेस्टमेंट बढ़ाई जाए ट्यूबरक्लोसिस को ठीक करने के लिए, हॉस्पिटल्स बढ़ाए जाएं, इसके ऊपर रिसर्च की जाए ताकि ट्यूबरक्लोसिस को हम ख़त्म कर सकें। लेकिन अब क्वेश्चन कई बार ये खड़ा हो जाता है कि 24 march ही क्यों चुना गया? तो आपको पता होना चाहिए कि 24 march जो है वो एक दिन 1882 से लिया गया। क्यों लिया गया? क्योंकि इस दिन एक डॉक्टर थे जिनका नाम था डॉक्टर रॉबर्ट कोच। याद रखोगे doctor Robert Koch. Doctor Robert Koch जो कि जर्मनी से एक फिजिशियन और माइक्रोबायोलॉजिस्ट रहे हैं, उन्होंने बर्लिन, बर्लिन फिजियोलॉजिकल सोसाइटी में ये कहा था कि एक ऐसा बैक्टीरियम हमने ढूंढ लिया है जो कि ट्यूबरक्लोसिस को पैदा करता है। तो इसलिए इस दिन को क्या मनाया गया, वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे जो है वो मनाया गया। और बाद में रॉबर्ट कोच को अपनी डिस्कवरी जो कि ट्यूबरक्लोसिस से रिलेटेड हैं उनको नोबेल प्राइज दिया गया। किस क्षेत्र में? मेडिसिन के क्षेत्र में 1905 में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं और साथ ही साथ ट्यूबरक्लोसिस जो है वो एक बैक्टीरिया से फैलता है जिसका नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, और ये लंग्स को ज़्यादातर इफेक्ट करता है और इवन खांसने से, छींक लेने से या थूकने से भी ये फैल सकता है। तो इसलिए आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है और ख़ास कर करके अपने आसपास के क्षेत्र को आप साफ सुथरा रखें। लेकिन इसी दिन मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और फैमिली वेलफेयर की तरफ से जो है वो एलिमिनेशन प्रोग्राम, एक नेशनल ट्यूबरक्लोसिस एलिमिनेशन प्रोग्राम जो है वो चलाया गया है जिसके तहत अवार्ड्स दिए जाते हैं। तो उसमें बेस्ट स्टेट कौन सी है जिसने सबसे ज़्यादा ट्यूबरक्लोसिस केसेस को एलिमिनेट किया है या उस स्टेट ने बहुत ही अच्छे से काम किया ट्यूबरक्लोसिस को ख़त्म करने के लिए, और ये बेस्ट स्टेट है हिमाचल प्रदेश। और लगातार ये दूसरे बार जो है वो ऐसा हुआ है कि हिमाचल प्रदेश टॉप पे आया है और उन स्टेट्स में से हिमाचल प्रदेश आ गया जिनकी पॉपुलेशन 50 लाख से अधिक अधिक है। तो इसलिए याद रखना है हिमाचल प्रदेश का टॉप रैंक है नेशनल ट्यूबरक्लोसिस एलिमिनेशन प्रोग्राम के अंदर। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर, वो है कैबिनेट की अप्रूवल्स। और कैबिनेट की दो अप्रूवल्स आप थोड़ी सी देख सकते हैं। जैसे cabinet committee of economic affair ने मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है वो रॉ जूट का बढ़ा दिया है 2022-23 के अंदर, तो ये 250 रुपीज़ जो है वो बढ़ा दिया है। अब आपको रॉ जूट जो है वो एमएसपी प्राइस जो है वो कितने पे मिलेगा, 4750 रुपीज़ पर क्वांटल के बेसिस पे आपको मिल जाएगा 2022 और 23 के सीजन के लिए। तो इसमें सरकार को उम्मीद है कि ऑलमोस्ट इकसठ परसेंट रिटर्न जो है वो आ सकती है। और मतलब इसको आप सिर्फ अपने पॉइंट ऑफ व्यू से इसको याद रख सकते हो, चाहे ढाई सौ रुपये याद कर लें चाहे याद रख लें, लेकिन आपको क्वेश्चन स्टेट पीएससी में पूछा जा सकता है घुमा फिरा के। नेक्स्ट है यूनियन कैबिनेट ने बिल को अप्रूवल दे दिया है कि तीन जो दिल्ली म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के यूनिट हैं उसको कंबाइन कर दिया जाए, उसको मर्ज कर दिया जाए। तो ये अभी पार्लियामेंट के इस बजट सेशन में ये बिल आएगा, लेकिन कैबिनेट ने ये अप्रूवल दे दिया है। तो basically Delhi municipal corporation amendment act चलाया गया 2022 का, इसके तहत तीन म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन जो दिल्ली म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के अंडर है उनको मर्ज कर दिया गया। ये तीन कौन कौन सी है? ये है north Delhi municipal corporation, south Delhi municipal corporation, east Delhi municipal corporation. याद रखना है नॉर्थ, साउथ और ईस्ट, इसमें वेस्ट दिल्ली नहीं आता, नॉर्थ, साउथ और ईस्ट, तो तीन है। अब तीनों को मर्ज कर दिया गया है। क्या पहले भी ये ऐसे ही थी तीन? नहीं, 2011 में ये पहले एक ही होती थी, यूनिफाइड म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन होता था दिल्ली का, लेकिन उसको तीन पार्ट में 2011 में डिवाइड किया गया था। तो वैसे म्युनिसिपल जो कॉर्पोरेशन है दिल्ली का वो 1911 का ओरिजिनल एक्ट है, ये आपने याद रखना है। इसी के साथ आते हैं अगला क्वेश्चन। अगला पिक्चर से करोगे, दो कंपनीज हैं, एक नेल्को है, एक ओमनी स्पेस है। ओमनी स्पेस दोस्तों एक ग्लोबल कम्युनिकेशन सर्विसेज कंपनी है जो कि यूएसए की है। एक नेल्को कंपनी है, ये टाटास की कंपनी है, टाटा ग्रुप की कंपनी है जो सैटेलाइट कम्युनिकेशन प्रोवाइड करती है इंडिया में। और दोनों कंपनीज ने टाई अप किया है कि हम फाइव जी, फाइव जी जो है उसको डिस्ट्रीब्यूट भी करेंगे और फाइव जी को इंडिया के अंदर इनेबल भी करेंगे अपनी सैटेलाइट सर्विसेज के थ्रू, और ख़ास करके उन एरिया में जहाँ पे नेटवर्क की प्रॉब्लम है वहाँ पे सैटेलाइट बेस्ड जो है वो हम ब्रॉडबैंड सिस्टम या हम सैटेलाइट सर्विसेज के थ्रू कनेक्टिविटी 5G की प्रोवाइड करेंगे। तो आप देख सकते हो ये 5G यूजिंग सैटेलाइट कम्युनिकेशन को इंडिया के अंदर और साउथ एशिया के अंदर बढ़ाएगा और साथ ही साथ 5G direct to device communication जो है वो आप तक पहुंचेगी। और इसमें जो कंपनी है नेल्को, वो ओमनी स्पेस का जो ग्लोबल सैटेलाइट नेटवर्क है उसको यूज करेगी और मार्केट के अंदर अपने ब्रॉडबैंड और 5G कनेक्टिविटी डिवाइसेस को उतारेगी। तो सिर्फ क्वेश्चन को स्लाइड से याद रख सकते हैं। अगला आते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर दें और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर सकते हैं। और इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में एक क्वेश्चन है, इबिक्स कैश ने पार्टनरशिप की है कौन सी कंपनी के साथ ताकि ट्रेडिंग सर्विसेज जो है वो प्रोवाइड की जा सकें। तो आपको पता होना चाहिए कि इबिक्स कैश लिमिटेड जो है वो एक डिजिटल प्रोडक्ट और सर्विसेज प्रोवाइडर कंपनी है, बिजनेस टू कंज्यूमर भी है और बिजनेस टू बिजनेस भी है और फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी भी प्रोवाइड करती है। और इन्होंने एक्सिस सिक्योरिटीज़ के साथ ये टाई अप किया है कि, अ, सेविंग अकाउंट, डीमैट अकाउंट और ट्रेडिंग अकाउंट, ये थ्री इन वन फैसिलिटी जो है वो ईबिक्स कैश प्रोवाइड करेगा, लेकिन किसकी हेल्प से? एक्सिस सिक्योरिटी की हेल्प से। तो ईबिक्स कैश ने एक्सिस सिक्योरिटीज़ के साथ टाई अप किया है। तो पार्टनरशिप जो है वो end to end trading services customers तक पहुंचाएँगी और वो कस्टमर जो ईबिक्स कैश के साथ जुड़े हुए हैं वो एक्सिस सिक्योरिटीज़ का बिजनेस मॉडल जो है वो यूज़ कर सकते हैं और थ्री इन वन फैसिलिटी जो एक्सिस सिक्योरिटी की तरफ से प्रोवाइड की जाएँगी ईबिक्स कैश के कस्टमर्स को। इसमें सेविंग अकाउंट, डीमैट अकाउंट और ट्रेडिंग अकाउंट फैसिलिटीज जो है वो आपको मिल जाएँगी। इसी के साथ आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसमें पहला पॉइंट है पुष्कर सिंह धामी जी ट्वेल्थ चीफ मिनिस्टर बन गए उत्तराखंड के। हम ऑलरेडी इस क्वेश्चन को कर चुके हैं। इंडिया ने ब्राह्मोस मिसाइल का सरफेस टू सरफेस परीक्षण जो है वो कर लिया है अंडमान एंड निकोबार में। आपको पता होना चाहिए कि 290 किलोमीटर मिसाइल रेंज जो है, इसकी टॉप स्पीड जो है वो 2.8 मैक है, जो कि तीन गुना है स्पीड ऑफ साउंड से, और मिसाइल रेंज को एक्सटेंड भी किया जा सकता है। और ब्राह्मोस मिसाइल एक medium range supersonic cruise missile है। इसको आप कहीं से भी लॉन्च कर सकते हो, इसको आप सबमरीन से लॉन्च कर सकते हो, आप सरफेस वॉरशिप से लॉन्च कर लो, आप एयरक्राफ्ट से लॉन्च करके देख सकते हो, आप लैंड से लॉन्च कर सकते हो। तो अलग-अलग वेरिएंट जो है वो इसके हम टेस्ट कर रहे हैं। और ब्राह्मोस जो है वो इंडिया और रशिया का ज्वाइंट वेंचर है। इंडिया में डीआरडीओ जो है वो इसके ऊपर रिसर्च करता है और ये 300 किलोग्राम का न्यूक्लियर वॉरहेड जो है वो कैरी कर सकता है। और ब्राह्मोस जो है वो इंडिया और रशिया का ज्वाइंट वेंचर है, तो ब्राह्मोस एरोस्पेस लिमिटेड बनाया गया, जिसके सीईओ और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? अतुल दिनकर राणे। याद रख सकते हो, अतुल दिनकर राणे, ये रिसेंटली अपॉइंट किए गए हैं। नेक्स्ट है ओईसीडी ने इंडिया का जो ग्रोथ रेट है वो 5.5% बताया फाइनेंशियल ईयर 24 के लिए। तो ओईसीडी है हमारे पास organisation for economic cooperation and development, इन्होंने एक रिपोर्ट दी है जिसका नाम है economic outlook, outlook for South Asia, for India and China. तो तीनों के लिए उन्होंने बताया है। और इंडिया के लिए उन्होंने कहा है फाइनेंशियल ईयर 24 में 5.5% और फाइनेंशियल ईयर 23 में इंडिया ग्रो करेगा 8.1%। लेकिन उन्होंने साथ में ये भी कहा है कि चाइना बहुत ही कम ग्रोथ रेट पे आगे बढ़ेगा, लाइक फाइनेंशियल ईयर 22 में 23 आप कह सकते हो, मतलब पूरा का पूरा जो 23 का भी चल रहा है, तो 5.1% ग्रो करेगा और फाइनेंशियल ईयर 24 में भी वो 5.1% ग्रो करेगा। और ओईसीडी का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? पेरिस के अंदर।
नेक्स्ट है former chief justice of India R C Lahoti देहांत हो गए। हम कर चुके हैं कि thirty fifth chief justice of India थे। H D F C small business को डिजिटल लोन्स प्रोवाइड करेगा, सिंगल लाइन है सिर्फ, वो ऑलरेडी प्रोवाइड कर रहा है तो और बेस्ट सर्विसेज बनाएगा अपनी। ट्यूबरक्लोसिस डे के बारे में हम ऑलरेडी जान चुके हैं। तो 24 march 2021 का क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन क्या था हमारे पास? Powered by intellect and driven by values जो है वो किसकी टैगलाइन है? ये आपने मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताया, जिन भी बच्चों ने आंसर बताया वो बिल्कुल सही था और ये टैगलाइन थी इन्फोसिस। तो आंसर क्या होगा इसका? सी होगा। इसी के साथ आते हैं question of the day. Question of the day क्या कहता है? Which of the following is not included in the e banking. कौन सी चीज़ जो है वो ई बैंकिंग में नहीं आती? आपने मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर इसका आंसर बताना है, मैं वेट करूंगा आपके आंसर की, लेकिन वीडियो को लाइक करना है, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम ग्रुप को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ज्वाइन कर सकते हैं। बेल बटन को प्रेस कर दे ताकि हर तरह की इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। लेकिन ये AffairsCloud का प्रॉमिस है कि आपके कॉन्फिडेंस को जरूर बूस्ट करेंगे। इसी तरह से हमें सपोर्ट करते रहें, लेकिन लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस ना लें, हमेशा खुश रहें स्माइली की तरह। Thank you guys, take care and bye bye.